नमस्कार, स्वागत है आपका क्विज़र बुक यूट्यूब चैनल में। आज हम सामान्य हिंदी से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण श्रृंखला के साथ यहाँ पर उपस्थित हैं। इस श्रृंखला की ये पहली वीडियो है जिसमें हम हिंदी varnamala के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो इस सीरीज़ को आप ज़रूर देखें और इस सीरीज़ में आने वाले सभी हिंदी के क्वेश्चंस आपके सभी वनडे एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जैसे SSC GD, ctet, super, super TET या यूपी टेट, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन किया गया है। तो आप इससे इस practice set को ज़रूर अटेंड करें और अपने आंसर्स फीड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो देखते हैं आज के क्वेश्चंस। हमारा पहला क्वेश्चन है, varnamala किसे कहेंगे? तो varnamala कहते हैं वर्णों के व्यवस्थित समूह को हम varnamala कहते हैं, यानी ऑप्शन डी जो है वो एकदम करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण है, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी varnamala में वर्ण हैं। तो हिंदी varnamala में वर्णों की संख्या जो है वो है बावन, यानी हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई जो है वो है वर्ण, यानी वर्ण को हम भाषा की सबसे छोटी इकाई कहते हैं। तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, व्यंजन और स्वर के संयुक्त रूप को क्या कहा जाता है? तो व्यंजन और स्वर के संयुक्त रूप को अक्षर कहा जाता है, यानी ऑप्शन सी हमारा एकदम करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में कितने स्वर हैं? तो हिंदी भाषा में जो स्वरों की संख्या है वो है ग्यारह, यानी हमारा option A, option B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में कितने व्यंजन हैं? तो हिंदी भाषा में व्यंजनों की जो संख्या है वो है तैंतीस, यानी हमारा ऑप्शन बी एकदम करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, एक से अधिक वर्णों के मेल को कहते हैं। तो एक से अधिक वर्णों के मेल को कहा जाता है अक्षर, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी varnamala में व्यंजनों की संख्या है। तो हिंदी varnamala में व्यंजनों की संख्या है तैंतीस, यानी हमारा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिनका उच्चारण स्वतंत्रता से होता है और जो स्वतंत्र जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक होते हैं उसे कहते हैं। तो हमारे ऑप्शंस में दे रखा है संज्ञा, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, यानी स्वर। अगला क्वेश्चन है, हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? तो हिंदी में जो ध्वनियों की संख्या है वो है दो, यानी ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। तो स्वर और व्यंजन यानी दो ध्वनियाँ जो हैं वो हिंदी में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, varnamala में स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो varnamala में जो स्पर्श व्यंजन है वो है पच्चीस, यानी हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, भाषा के सार्थक लघुत्तम इकाई किसे माना जाता है? तो भाषा के जो सार्थक लघुत्तम इकाई है वो है शब्द, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, लिपि चिन्हों के क्रमबद्ध समूह को क्या कहा जाता है? तो लिपि चिन्ह का जो क्रमबद्ध समूह है वो कहलाता है varnamala, ऑप्शन डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, वर्णों के समुदाय को क्या कहा जाता है? तो वर्णों के समुदाय को कहते हैं varnamala, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में कुल व्यंजन कितने हैं? तो ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं क्योंकि ये हमारे सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो देख लेते हैं, हिंदी varnamala में कुल व्यंजनों की जो संख्या है वो है तैंतीस। अगला क्वेश्चन है, शब्द की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? तो जो शब्द की सबसे छोटी इकाई वो कहलाती है वर्ण, यानी हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से दीर्घ स्वर है, तो दीर्घ स्वर आपको बताना है, तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है, यानी जो ई है यानी बड़ी जिसको हम कहते हैं वो हमारा दीर्घ स्वर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मूल दीर्घ स्वर नहीं है? तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है, यानी जो ओ है वो हमारा मूल दीर्घ स्वर नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है? तो हिंदी भाषा में ह्रस्व स्वरों की संख्या है चार, यानी हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से दीर्घ स्वर कौन सा है? तो आ, ओ, ए या ए। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी बड़ा आ। अगला क्वेश्चन है, किस स्वर के उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है? ऑप्शन है अनुस्वार, अनुनासिक, ह्रस्व या प्लुत। तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी प्लुत स्वर। प्लुत स्वर में जो है वो दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है इसके उच्चारण में। अगला क्वेश्चन है, प्लुत स्वर कौन सा है? ओम, ओम, ओम या ओम। तो ये इसमें से आपको देखना है कि कौन सा सही है। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो है ऑप्शन ए, यानी ओम। अगला क्वेश्चन है, हिंदी स्वरों का वर्गीकरण जब जीभ के भाग के आधार पर किया जाता है तो निम्नलिखित तो निम्नलिखित में से कौन सा भेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा? तो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी, यानी विवृत स्वर। इसके अलावा जो तीनों ऑप्शन दिए हैं यानी अग्र, मध्य और पश्च, ये जीभ के भाग के आधार पर स्वरों का विभेद किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य स्वर हैं या मध्य स्वर कहते हैं उ, ई या बड़ी ई या आ को। तो राइट आंसर हमारा है ऑप्शन डी, यानी आ को। अगला क्वेश्चन है, भाषा विज्ञान की दृष्टि से उ यानी जिसको बड़ा उ कहा जाता है किस प्रकार का स्वर है? तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, यानी पश्च स्वर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संवृत है? तो राइट आंसर हमारा है ई, यानी ऑप्शन सी करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन है, अर्ध विवृत स्वर है। तो अर्ध विवृत स्वर जो है वो है ए, यानी ऑप्शन बी करेक्ट है। स्वर ध्वनि के प्रकार हैं, तो स्वर ध्वनि के जो प्रकार है वो है ऑप्शन डी यानी उपयुक्त तीनों। तो स्वर ध्वनि के प्रकार जो है वो है ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत, यानी कि ये तीनों ही। अगला क्वेश्चन है, हिंदी की अग्र अवृत्ताकार समृद्ध स्वर ध्वनि है, तो राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी ई। अगला क्वेश्चन है, स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को कहते हैं, तो स्वरों के उच्चारण में लगने वाला जो समय है उसे कहते हैं मात्रा, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, मात्रा स्वर को क्या कहते हैं? मात्रा स्वर को कहा जाता है समरूप, यानी ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, ओ और औ किस प्रकार के वर्ण हैं? तो ओ और जो औ जो है वो कंठस्थ वर्ण है, यानी ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वर किसका भेद है? तो स्वर जो है वो वर्ण का भेद है, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त स्वर नहीं है? तो संयुक्त स्वर हमारा संयुक्त स्वर नहीं बताना है आपको, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी यानी बड़ा ऊ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्वर कंठ तालव्य है? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी ए। ए जो है वो कंठ तालव्य स्वर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द, कौन से शब्द में अनुनासिकता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी यानी संभालना। अगला क्वेश्चन है, कौन से शब्द में अनुनासिकता है बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कटीला। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालु है? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी यानी ए। ए का जो उच्चारण स्थान है वो कंठ और तालु से है, यानी कंठ तालव्य स्वर है। अगला क्वेश्चन है, ऐ के उच्चारण स्थान का नाम बताना है, तो ऐ का जो उच्चारण स्थान है वो है कंठ तालव्य। अगला क्वेश्चन है, स्वर ए ऐ का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो ऐ, ए और ऐ का जो उच्चारण स्थान है वो है कंठ तालव्य, भी हमने इससे पहले के क्वेश्चन में देखा था। अगला क्वेश्चन है, मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो मात्रा के आधार पर जो स्वरों की संख्या है वो है तीन, यानी ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। ह्रस्व स्वर जो होते हैं उनमें एक मात्रा का समय लगता है, और जो दीर्घ स्वर होते हैं उनमें दो मात्रा का, और जो प्लुत स्वर होते हैं उसमें दो मात्रा से भी अधिक समय लगता है। अगला क्वेश्चन है, वर्ण तालिका के अनुसार ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत क्या है? तो वर्ण तालिका के अनुसार जो ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत हैं वो कहलाते हैं स्वर, ये यानी ये स्वरों के प्रकार हैं। ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, जिनकी ध्वनि केवल मुख से निकलती है वे हैं, वे उनको क्या कहा जाता है? तो वे कहलाते हैं निर्नासिक स्वर, यानी ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंठ तालव्य कौन सा है? तो कंठ तालव्य आपको स्वरों स्वर को छांटना है। तो कंठ तालव्य स्वर हमारे हैं ए और ए, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, ए और ए का उच्चारण स्थान है, तो ए और ए का उच्चारण स्थान है ऑप्शन सी यानी कंठ तालव्य। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो कंठ ध्वनियाँ है का और खा, यानी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हिंदी की कंठ ध्वनि है, तो हिंदी की जो कंठ ध्वनि है वो वो है ऑप्शन डी यानी हा। हा का जो उच्चारण स्थान है वो है कंठ। अगला क्वेश्चन है, घा का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो घा का उच्चारण स्थान है कंठ, यानी ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कंठ वर्ण है, तो कंठ वर्ण है आ और हा और विसर्ग, यानी ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कंठ वर्ण कौन सा है? तो कंठ वर्ण हो जाएगा ऑप्शन बी यानी आ। आ का उच्चारण स्थान जो है कंठ है। तो ये थे हिंदी के आज के varnamala से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, तो इनकी आप प्रैक्टिस करें और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कर दें और ऐसी इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। तो जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।